जीवन की सरिता में देखो, ये कैसी गहराई है, कहीं खुशी के फूल खिले, घटा गम की कहीं छाई है। जीवन संघर्षों की शाश्वत कहानी है, भोग कर्म कर्म भोग, यही जिंदगानी है। ईश्वर का दिया हुआ सबसे सुंदर उपहार है मानव जीवन, जिसको और भी सुंदर बनाते हैं हमारे कर्म। अतीत का सम्मान, पूर्वजों की धरोहर का ध्यान, विकासोन्मुखी परंपराओं का परिपालन, आत्मगौरव की रक्षा और खुद की कुर्बानी, यही है जीवन की सफल कहानी। श्रोताओं, आज से हम तेरह कड़ियों का एक नया धारावाहिक आप तक पहुँचा रहे हैं। विपरीत परिस्थितियाँ, सामाजिक कुंठाएँ, आर्थिक विषमताओं से लड़ते हुए जिसने मंजिल को पाने में खुद को किया है फना, ऐसे ही व्यक्तित्व की सफल कहानी है जीवन को मुस्कान बना। प्रस्तुत है इस धारावाहिक की पहली कड़ी।
दुखी न कर रो कर जीवन को, दुखी न कर रो कर जीवन को, हंस हंस कर वरदान बना। घबराता है मुश्किल से, मुश्किल को आसान बना। जग मानेगा लोहा तेरा, जग मानेगा लोहा तेरा, कर्म को तू भगवान बना। जीवन को मुस्कान बना, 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 जीवन को मुस्कान बना।
हल्द्वानी काठगोदाम से लगभग 25 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है खुरपाताल।
लघु सरोवर निकट पर्वत भाल है। लघु सरोवर निकट पर्वत भाल है। यह सरोवर ग्राम खुर पाताल है। लघु सरोवर निकट पर्वत भाल है।
यही निवास स्थान है सभ्यता की प्रतिमूर्ति, संस्कारों के संरक्षक, शिक्षा की मशाल लिए प्रगति के नए सोपान तय करती आदरणीय सुश्री हंसा बिष्ट, हंसा दीदी। देवभूमि की देवी, राष्ट्रपति पदक से सम्मानित शिक्षिका आदरणीय हंसा बिष्ट, हंसा दीदी। आइए आज के इस एपिसोड में आपकी मुलाकात करवाते हैं आदरणीय हंसा दीदी से। दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो शारीरिक रूप से अक्षम होने के बावजूद भी अपने हौसलों को नहीं टूटने देते और इसे अपनी ताकत बनाकर मिसाल कायम कर लेते हैं। दूसरों को मुकाम तक पहुँचाने के लिए अपने जीवन को समर्पित कर देने का जज्बा भी तो सब में नहीं होता। लेकिन ये सारे गुण उत्तराखंड हल्द्वानी की आदरणीय हंसा बिष्ट, हंसा दीदी में हैं। डेढ़ साल की उम्र में पोलियो की चपेट में आई और हंसा दीदी ने जब होश संभाला तो उनका जीवन अंधकारमय था। कैसे इस समाज से लड़ती रही हंसा दीदी और कैसे कैसे दुनिया जमाने को एक संदेश देती रही हंसा दीदी और शिक्षा की अलख कैसे जगाती रही हंसा दीदी, कैसे अपने हौसलों को मंजिल तक पहुँचाया आदरणीय हंसा दीदी ने। आइए इन सब बातों पर चर्चा करते हैं आज के हमारे इस एपिसोड में। हंसा दीदी, सबसे पहले आकाशवाणी रामपुर के इस माइक्रोफोन के ज़रिए हम तमाम सुनने वालों की तरफ़ से आपका बहुत बहुत अभिनंदन करते हैं।
धन्यवाद भैया।
दीदी, सबसे पहले हम ये जानना चाहते हैं कि हंसा बिष्ट का जो ख़ानदान है वो कहाँ का रहने वाला था?
हमारे पूर्वज अल्मोड़ा ज़िले के करना गाँव के निवासी थे। हमारे दादाजी सरकारी कर्मचारी थे। जब वो नैनीताल में कार्यरत थे, उन्हें यहाँ बहुत अच्छा लगा। सारे साधन संपन्न स्थान यहाँ पर उनको दिखा। तो उन्होंने समीपवर्ती खुरपाताल गाँव में अपने बच्चों के लिए निवास स्थान बनाया, यहाँ खेती आदि खरीदी। उसके बाद हम लोग यहीं रह गए। हमारे पिताजी की पढ़ाई लखनऊ में हुई, क्योंकि हमारे ताऊजी लखनऊ में ही कार्यरत थे। पढ़ाई लिखाई करने के बाद पिताजी फॉरेस्ट में नौकरी में लगे, परंतु दादाजी का देहांत हो जाने के कारण उनको घर आकर घर गृहस्थी संभालनी पड़ी, कारोबार देखना पड़ा। हम बहुत से भाई बहन थे, परंतु मेरा स्वास्थ्य खराब था। मेरा जन्म सन उन्नीस में हुआ। जन्म के एक डेढ़ साल बाद ही मैं पोलियोग्रस्त हो गई।
दीदी जब आपकी पैदाइश हुई उस वक्त आपके माता पिता को ज़रूर इस बात की खुशी हुई होगी कि हमारे घर में कोई औलाद पैदा हुई, लेकिन डेढ़ साल के बाद जब पोलियो की शिकार आप हो गई, ये पता आपको तब चला होगा जब आपने होश संभाला। उस वक्त के अपने परिवार की जो सूरत हाल थी, जो परिवार का उस समय माहौल था, उसके बारे में थोड़ा सा बताएँ।
हमारे पिताजी पढ़े लिखे थे, हम बहुत सी बहनें थी, परंतु पिताजी ने बहनों, लड़कियाँ हैं करके कभी अपने मन को निराश नहीं किया। हमारा केवल एक भाई है, हेमंत बिष्ट। बीमारी की हालत में भी पिताजी निराश नहीं हुए। उन्होंने हर तरह से मेरा इलाज करवाया, परंतु मेरा दायां पैर क्षतिग्रस्त हो चुका था, उसका इलाज नहीं हुआ। मैं अभी भी इसी बात से परेशान हूँ शारीरिक रूप से। पिताजी और माताजी की सोच विचार इतनी अच्छी थी कि उन्होंने मुझे पढ़ा लिखा करके सक्षम करने के लिए पूर्ण रूप से अपने मन को तैयार कर लिया और हमारे पिताजी ने मुझे घर पर ही पढ़ाया। उसके बाद प्राथमिक स्तर तक मैंने गाँव में पढ़ाई की। हमारी माताजी धार्मिक विचारों की थी, इसलिए वो हर तरह से मेरे अंदर धार्मिक विचार भी डालती रही और पिताजी पढ़ाई लिखाई की ओर मेरा रुझान बढ़ाते रहे। वो काम करते हर समय मुझे पढ़ाते लिखाते कुछ न कुछ सिखाते रहते थे हर कार्य में, इसलिए मैं कभी निराश नहीं हुई और मेरा मन कार्य में लगा रहता था।
दीदी, ये तो आपकी जो जो प्राइमरी एजुकेशन है, इसके बारे में आपने बताया। क्या उस समय मन में ये भी आया कि मुझे मुझे आगे भी शिक्षा ग्रहण करनी चाहिए?
आरंभ में तो मैं सोचती थी कि मैं अपने पैरों पर खड़ी हो जाऊँ। मैंने व्यक्तिगत रूप से हाई स्कूल तक की परीक्षा उत्तीर्ण की। उसके बाद बीटीसी ट्रेनिंग करके मैं यहीं पर स्थानीय सरकारी विद्यालय में अध्यापिका के पद पर नियुक्त हो गई। फिर मैंने सोचा कि ठीक है, अब मुझे कार्य भी मिल गया है, पढ़ाई लिखाई भी हो गई। जब हमारे भैया इंटर में पहुँचे तो उन्होंने कहा, दीदी हम भी तीनों भाई बहन एक साथ इंटर की परीक्षा देते हैं, आप भी तैयारी करो। और मैंने उनके साथ इंटर की परीक्षा दी। उसके बाद छोटी बहन ने कहा कि हमको ग्रेजुएशन लेना चाहिए दीदी। फिर मैंने प्राइवेट भाई बहनों के साथ ही परीक्षा दी और मैं प्रथम श्रेणी में उत्तीर्ण हुई बीए में। मेरे विभागीय लोग बहुत खुश हुए कि प्राइवेट में भी इसने प्रथम श्रेणी में बीए की परीक्षा उत्तीर्ण की।
अच्छा, हमारे समाज में लड़की होना एक बहुत बड़े गर्व की बात भी है और दूसरी तरफ़ माँ बाप कहीं अपना आप को कमज़ोर भी समझने लगते हैं, क्योंकि लड़की है तो उससे विवाह की परंपरा भी जुड़ी है। तो क्या उस समय कोई ऐसा ऐसा वाकया घटा है कि आपको दोहराई हो गया हो कि मुझे अपना करियर चुनना चाहिए या कहीं जो सामाजिक बंधन है उससे जुड़ना चाहिए?
मैं चाहती थी कि मैं अपने पैरों पर खड़ी रहूँ, किसी के ऊपर बोझ नहीं बनूं। इसके लिए माताजी पिताजी ने पूर्ण सहयोग किया और मैं अध्यापिका बन भी गई। पहले आरंभ में जो रिश्ते आए वो सिर्फ ये सोचते थे किसी के बच्चे नहीं होते थे, वो संतान प्राप्ति के लिए विवाह करना चाहते थे और कोई ऐसे स्वयं भी अस्वस्थ थे मेरी तरह, इसलिए वो संबंध करना चाहते थे। परंतु बाद में मेरी स्थिति जब सही हो गई, मैं नौकरी पर आ गई, समाज में एक स्थान बन गया, तब अच्छे लोगों ने भी विवाह के लिए प्रस्ताव रखे। लेकिन मैंने अपना मन बना लिया था कि मैं विवाह नहीं करूँगी और समाज में अपने ही तरह के लोगों को, गरीब और जो दबे हुए हैं, उनको मैं ऊपर उठाऊँगी। इसके लिए मैंने जो बच्चे हमारे अगल बगल काम करते थे, जिनके माता पिता नहीं पढ़ा रहे थे, मैंने उन्हें बताया कि भैया आप लोग अपने माता पिता की सहायता करो और तुम प्राइवेट रूप से पढ़ाई लिखाई करके परीक्षा दो। बच्चों ने परीक्षाएँ दी। हमारे पड़ोस में एक दीदी हैं, उनका बाल विवाह हो गया था, ससुराल गई, बीमार हो गई, काम धंधा नहीं कर सकती थी। हमारे पहाड़ में तो ऐसा है, अगर हम काम नहीं करते हैं तो महिला का कोई स्थान नहीं है। तो उसको मायके छोड़ गए। अब मैं वक्त बेवक्त जाती और कहती, दीदी निराश मत हो, कुछ पढ़ाई कर लो, उनको किताबें देती। फिर उन्होंने कक्षा आठ की परीक्षा दी। वो भी मेरी तरह जिद्दी थी। पाँच बार वो अनुत्तीर्ण हुई, छठी बार उन्होंने कक्षा आठ की परीक्षा उत्तीर्ण की, फिर हाई स्कूल परीक्षा उत्तीर्ण की और बड़ी मुश्किल से ट्रेनिंग करके अध्यापिका बन गई।
दीदी, वास्तव में ये समाज के उन लोगों को आप मुख्य धारा से जोड़ रही हैं और उनके अंदर में हौसला जगा रही हैं, अलग जगा रही हैं। दुनिया ज़माने से कैसे लड़ा जाता है, कैसे अपने जीवन को जो ईश्वर ने हमें दिया है उसको संरक्षित करना है, उसको अच्छे कार्यों में लगाना है। तो समाज में बहुत सारे लोग आज भी ऐसे मौजूद हैं जो सिर्फ इस भावना से इस कार्य को नहीं कर पाते हैं। अच्छा, जब आपने अध्यापन कार्य शुरू किया तो आपका जीवन बिल्कुल परिवर्तित हो गया और एक ओहदा आपको मिल गया, हैसियत आपको मिल गई। तो इसके बाद समाज की सोच में किस तरह का परिवर्तन आया?
राजेश्वरी जी, मैंने देखा कि पहले जो लोग विवाह के लिए विकलांग समझते थे और कहते थे कि इस लड़की में खोट है, या कभी कोई प्रस्ताव भी आए तो ऐसे आए जिनको संतान की आवश्यकता थी, वो केवल अपना लक्ष्य पूर्ति के लिए मुझसे विवाह का प्रस्ताव रखते थे। परंतु समाज में एक स्थान बनाने के बाद मैंने देखा कि मेरी बहनों से अच्छे रिश्ते मेरे लिए आने लगे, अच्छे घरों के प्रस्ताव आने लगे। लेकिन तब तक मैंने मन बना लिया था कि मैं, मुझे विवाह नहीं करना है, मुझे अपने पैरों पर खड़े होकर अपने साथ साथ अन्य लोगों के जीवन को भी सुधारना है, जो किसी भी मजबूरी से, चाहे वो आर्थिक हो या शारीरिक परेशानी हो, आगे नहीं पढ़ पा रहे हैं। तो इसलिए मैंने विवाह करने का विचार अपने मन से हटा दिया।
ये भी एक बहुत बड़ा हौसला था दीदी, आपका बहुत बड़ा फैसला था कि आ, किसी भी तरीके से मैं वैवाहिक जीवन में नहीं बदलना चाहती, मैं बोझ तले ज़िंदगी पर इसको ढोना नहीं चाहती। ये जो उत्तराखंड का हमारा क्षेत्र है, यहाँ का साहित्य, यहाँ का संगीत बहुत समृद्ध है।
इस क्षेत्र में भी कभी आपने लिखने की कुछ कोशिश की? समाज में जो व्याप्त बुराइयाँ हैं, उनके खिलाफ कुछ लिखने की कोशिश की?
मुझे पत्र पत्रिकाएँ पढ़ने का, उपन्यास पढ़ने का बहुत शौक रहा और पढ़ते पढ़ते मेरे मन में विचार आया और हमारी भाषा को लोग भूलते जा रहे हैं। घर के अंदर भी हमारी भाषा का प्रयोग कम ही हो रहा है। तो इसको उजागर करने के लिए, आगे बढ़ाने के लिए मैंने सोचा कि कुमाऊनी में भी लिखा जाए और अन्य हिंदी भाषा में भी मैं लेख लिखती हूँ।
दीदी, ये जो कुमाऊनी बोली की बात आपने कही कि उसका प्रयोग लोग कम करने लगे हैं, आपको क्या लगता है कि ये जो गिरावट आई है, इसके पीछे क्या कारण हो सकते हैं?
हमारे लोग पश्चिमी सभ्यता की ओर इनका रुझान बढ़ गया है। ये तो नहीं देखते हम कि विकास की ओर जाएँ और अन्य कार्यों में भी आगे बढ़ें, लेकिन कुछ फ़ैशन और कुछ बोली भाषा, बातचीत, इन्हीं चीज़ों को अपनाते हैं वो। इसी कारण से ये लोग अपनी भाषा को छोड़ रहे हैं और मैं चाहती हूँ कि घर में कम से कम इतना प्रयोग तो होना ही चाहिए कि हमारे बच्चे इसको सीखें और प्रयोग कर सकें।
श्रोताओं, इस समय हम आदरणीय हंसा बिष्ट, हंसा दीदी के अध्ययन कक्ष में बैठे हुए हैं। यहाँ पर चारों तरफ़ अवार्ड्स की एक फेरिस्त है। उसमें स्थानीय स्तर के भी हैं, राज्य स्तर के भी हैं और भारत सरकार, उत्तराखंड सरकार, उत्तर प्रदेश और जो शिक्षा की जो संस्थाएँ हैं, पर्यावरण की जो संस्थाएँ हैं, नदी बचाओ अभियान की बात हो, पर्यावरण बचाओ अभियान की बात हो या कोई धार्मिक संगठन है, सभी तरह के एजाज़ात से आपको नवाजा गया है, इस कमरे में लगे हुए हैं। दीदी, ये जो पर्यावरण से संबंधित मैं देख रहा हूँ आपके और शिक्षा से संबंधित भी कई अवार्ड्स दिख रहे हैं, इन तमाम क्षेत्रों में आपने कैसे समन्वय बैठाया, इतने इतना कैसे सोच लेती हैं आप?
मैंने देखा कि हमारे जो निर्माण कार्य करने वाले हैं और जो अपना विकास चाह रहे हैं, पैसा कमाना चाह रहे हैं, वो हमारे जंगलों को नष्ट कर रहे हैं, हमारी भूमि का खुदान कर रहे हैं। मुझे ये चीज़ें बहुत दुख देती थी, मेरे हृदय में इससे कष्ट होता था। तो हमारे पास और तो माध्यम कुछ नहीं है, कलम है और बच्चे हैं, उन्हीं के माध्यम से हम अपने इस दुख को औरों के आगे रख के इसकी रोकथाम करना चाहते थे। जब भी वाद विवाद प्रतियोगिता होती या कहीं पर इस प्रकार के आयोजन होते, मुझे वहाँ पर बुलाया जाता। मैं वहाँ पर बच्चों को व्याख्यान देती इस संबंध में। और बाकी राजेश्वरी जी, हम तो अध्यापक हैं, बच्चों को हमने हर समय यही बताना है कि पर्यावरण संरक्षण हमने करना ही करना है।
राष्ट्र के सच्चे मायने में निर्माता हैं आप दीदी, और आपका संदेश, आपका व्यवहार, आपकी सोच, सब कुछ एक साथ आपके बच्चों में वो दिख रहा है। आने वाले नस्ल को आप बहुत मजबूत करना चाहती हैं। कहीं ज़िंदगी में कुछ कमी का एहसास हुआ आपको?
मुझे कार्य करने के लिए क्षेत्र अपने आसपास भी मिल जाता है, फिर भी मैं चाहती हूँ कि मेरी बात सब तक पहुँचे और सब इसको समझें और इसके अनुसार चलें तो समाज में हर तरह की ये परेशानियाँ दूर हो जाएँगी। इसके लिए मैं सोचती हूँ कि समाज के जो लोग हैं, वह जहाँ हम बुलाएँ उनको वहाँ पर आएँ, इसका लाभ उठाएँ। अब धीरे धीरे लोगों की सोच बदल रही है और वो हमारे क्षेत्र में जुड़ने लगे हैं।
दीदी ये स्थानीय स्तर के सम्मान तो आपको मिले ही, राज्य स्तर से भी आपको बहुत नवाजा गया है। लेकिन मैं देख रहा हूँ कि ये पत्र पत्रिकाएँ जो मेरे सामने हैं, ये तमाम भरी पड़ी हुई हैं। देवभूमि की देवी नाम से भी आपको नवाजा गया, उसमें भी आपके जीवन के बारे में, आपकी कृतियों के बारे में बड़ा उल्लेख किया गया है। इससे आने वाली नस्लों को ज़रूर फ़ायदा पहुंचेगा, लेकिन भारत सरकार का सबसे सर्वोच्च सम्मान शिक्षा के क्षेत्र में आपको राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित किया गया। ये सम्मान जब आपको मिला, कैसे मिला, किस कृति के लिए मिला, किस कार्य के लिए मिला, कब मिला, इसके बारे में ज़रा विस्तार से बताएँ।
राजेश्वरी जी मैं शारीरिक रूप से अक्षम हूँ। जब भी मेरा ट्रांसफ़र होता एक जगह से दूसरी जगह, मेरे गाँव वाले सभी कार्यालय पहुँचते और कहते कि हमको उनकी आवश्यकता है। हमारे गाँव में शिक्षा तो सभी दे सकते हैं विद्यालय में नौकरी करते हुए, लेकिन जो हमारी हंसा दीदी हैं वो हमारे बच्चों को अवकाश के बाद भी सहायता करती हैं। कहीं भी उन्होंने कोई प्रोजेक्ट ले जाना हो, कहीं भी किसी वाद विवाद प्रतियोगिता में भाग लेना हो, वो हमारे बच्चों के साथ रहती हैं। और मैं उनकी इसके अलावा अन्य असुविधाओं को भी दूर करने की कोशिश करती हूँ, जिसकी जैसी आवश्यकता हो। तो विभाग को लगा कि गाँव वाले इनको इतना चाहते हैं, इसका कोई न कोई कारण अवश्य होगा। जब भी हमारे अधिकारी विद्यालय में आते, वो हमेशा प्रसन्न होकर जाते कि विद्यालय में भवन की स्वच्छता लेकर, सजावट से, फुलवारी आदि से लेकर के, और एक समुदाय में मैंने इस प्रकार का संगठन बना रखा है कि वो विद्यालय में आकर के हर विषय में अपनी राय मशवरा लेकर के उनकी समस्याओं का भी समाधान हो जाता है, चाहे वो विद्यालय से संबंधित हों या न हो। तो अधिकारियों को लगा कि हमको ऐसे ही शिक्षक की आवश्यकता है, तो हमारे अधिकारियों ने कहा कि हम आपको सम्मानित करना चाहते हैं। मैं तो सोचती हूँ कि हमारा ये कर्तव्य है, हमने ये करना ही है, लेकिन उन्होंने अपनी तरफ़ से सम्मान दिया, मैं उनकी आभारी हूँ। और जब मुझे सम्मानित किया गया तो मुझे बहुत अच्छा लगा। कहाँ मैं एक ऐसा अवसर था बचपन में बाहर आने में झिझकती थी, शर्माती थी कि लोग क्या कहेंगे करके, लेकिन आज हमारे विभाग ने, हमारे समाज ने मुझे उस स्थान पर रखा जहाँ पर राष्ट्रपति जी से स्वयं मैंने पुरस्कार लिया, प्रधानमंत्री जी के वहाँ सभा में बैठी। मुझे बहुत अच्छा लगा कि कोई कमी किसी को रोक नहीं सकती है, हौसले होने चाहिए, आदमी हर स्थान पर पहुँच सकता है।
दीदी, आज इतनी लंबी सेवा करने के बाद आप अवकाश प्राप्त कर चुकी हैं। समाज आपका हमेशा ऋणी रहेगा। आपकी उत्कृष्ट सेवा के लिए आपको राष्ट्रपति सम्मान से भी सम्मानित किया गया। ये पूरे उत्तराखंड के लिए, पूरे देश के लिए बहुत गौरव की बात है कि इस समय हमारे सुनने वाले सीधे आपसे रूबरू हैं। लेकिन थोड़ा सा आपकी निजी ज़िंदगी के बारे में भी बात करना चाहते हैं। हमारे श्रोता जानना चाहते हैं कि इस समय आपकी जो दिनचर्या है वो क्या क्या है। बड़ा सुंदर सा आपका ये घर है और इस घर में मोहब्बतों के फूल और प्रेम और स्नेह के वृक्ष लगे हैं। लोगों का आना जाना भी रहता होगा। आपकी मसरूफियात क्या क्या है?
राजेश्वरी जी, मैं प्रातः मैं चार बजे उठकर नहाना धोना और ईश्वर का नाम लेना, उसके बाद मेरी दिनचर्या शुरू हो जाती है। अखबार पढ़ना, अपने भैया हेमंत बिष्ट और भतीजों को तैयार करना, उनके मतलब हमारी बहू जो भी काम करती है उसमें मैं सहयोग देना चाहती हूँ। मुझे अच्छा लगता है उनका बच्चों का टिफ़िन रखना, वो करना। उसके बाद मैं विद्यालय जाती हूँ। फिर चार बजे घर पहुँचने के बाद चाय पानी पीने के बाद कुछ घर का कार्य भी अवश्य करती हूँ मैं। मुझे साग सब्ज़ी काटना, सहयोग देना अच्छा लगता है। और रात्रि को सोने का समय मेरा साढ़े ग्यारह बजे से पहले नहीं है, क्योंकि मैं लेखन कार्य करती हूँ। मुझे लगा कि आज की जो माताएँ हैं वो दूसरे टाइप से जी रही हैं, इसलिए मैंने एक इधर लिखा लोरी गीत या बाल गीतों की यात्रा, इसमें कि कैसे लोरी सुना करके दादी नानी लोग सुलाते थे, कैसे कहानियाँ सुनाते थे। उस लोरी गीत में तब के और आज के गीतों का मैंने आपस में तुलनात्मक अध्ययन करने के लिए बच्चों के लिए लिखा है। ये माताओं के लिए भी है लेख, दादी लोगों के लिए भी है, समाज में सभी के लिए है। और एक बात मैंने ये देखी कि आज हमारे संस्कार छूटते जा रहे हैं। पहले शादी विवाह में हमारे कुमाऊनी जो गीत होते थे, जिनको हम आज भी शकुन आखर कहते हैं, वो गीतों को गाया जाता था। आज तो इतना ज़्यादा म्यूजिक बजता है, वो होता है, लेकिन इनका अपना स्थान है। मैंने अंतर्मन को छूते ये शकुन आखर भी लिखा इस साल। तो राजेश्वरी जी, मेरा कार्य नौकरी के साथ साथ घरेलू भी है, सामाजिक भी है। मुझसे रविवार के दिन मिलने गांव की बूढ़ी वृद्ध महिलाएं ज़रूर आती हैं और मैं उनसे बड़े प्रेम से मिलती हूँ। मेरा रविवार का दो तीन घंटे का समय हमेशा उनके साथ बीतता है और बच्चे भी मेरे साथ ही हैं, उनकी समस्याओं का समाधान करती हूँ, मेरे साथ आते हैं, संपर्क करते हैं। और गांव की बहुएं भी मेरे साथ रहना पसंद करती हैं, क्योंकि मैं थोड़ी देर उनकी जैसी बातें भी उनसे करती हूँ। और बाकी जब ये महिलाएं बुनाई, कढ़ाई, सिलाई में कुछ सहयोग चाहती हैं, उस बहाने भी मेरे पास आती हैं। इसलिए सामाजिक क्षेत्र में हर समय मैं इनके साथ घुली मिली रहती हूँ।
भोजन में क्या क्या अच्छा मानती हैं आप?
ख़ास तौर से कोई मेहमान आता हो, क्या बनाना पसंद करती हैं और आपको क्या पसंद है?
राजेश्वरी जी, मेरा भोजन तो बिल्कुल सादा है। मैं सब्ज़ी, रोटी, दाल और चावल इसी प्रकार का भोजन करती हूँ। मांस, अंडा मैंने नहीं चखा जीवन में, मुझे याद नहीं है। और जब हमारे घर में कोई मेहमान आते हैं, मैं दाल भिगा करके चीले बनाती हूँ उनके लिए। कोई मेहमान आते हैं या छुट्टी का दिन होता है तो कोई ना कोई पुरानी डिशेज जो हमारी माता जी लोग बनाती थी, आमा लोग बनाती थी, वही बनाती हूँ। चावल भिगा करके उसकी सेव बनाती हूँ कभी, दाल के चीले बनाती हूँ, पकौड़ी बनाती हूँ। मुझे ये अपने पारंपरिक भोजन ही पसंद है।
फ़िल्में देखने का शौक़ दीदी को कभी रहा?
मैंने बचपन से फ़िल्में कम ही देखी क्योंकि उस समय साधन था नहीं। बाद में उन्नीस सौ चौरासी में हमारे वहाँ टीवी आया, तब केवल रविवार के दिन ही फ़िल्में आती थी और अधिकतर धार्मिक फ़िल्में आती थी। मुझे धार्मिक फ़िल्में देखने का बहुत शौक़ है।
कोई ऐसा गीतकार, कोई ऐसा संगीतकार, कोई ऐसा फ़िल्म अभिनेता आपका जो पसंदीदा हो, जिसको अक्सर आप कभी सुन लेती हैं या देखना पसंद करती हैं?
मैं तो बहुत पुराने ज़माने की हूँ। मुझे अशोक कुमार जी और निरूपा रॉय जी, ये अभिनेता अभिनेत्री ज़्यादा पसंद हैं। और गीतकार में मैं अनूप जलोटा जी, इनके भजन सुनना पसंद करती हूँ। अनुराधा पौडवाल जी के भजन भी सुनती हूँ।
अपने सलाहियतों से दोस्तों, हंसा दीदी समाज को एक नई दिशा दे रही हैं। गरीब, अमीर, छोटा, बड़ा, सब एक समान दीदी के इस घर में आते हैं। यहाँ से संस्कारों को लेके जाते हैं, यहाँ से मानवता का एक संदेश लेके जाते हैं। दीदी, हम दुआ करते हैं, ईश्वर से प्रार्थना भी करते हैं कि आपकी बहुत लंबी उम्र हो और आप अपने आसपास, अपने क्षेत्र के, अपने प्रदेश के, अपने देश के तमाम उन लोगों को, उन विद्यार्थियों को, उन रहने वालों को जीवन का एक सुंदर मार्ग दिखा रही हैं। और इस कार्य में निश्चित रूप से आपके सामने कई ऐसी घटनाएँ, कई ऐसे दिक्कतें भी आई होंगी, उनका भी आपने सामना किया। अच्छा, बचपन की कोई ऐसी याद जो आपको आज आती हो, या तो आप बहुत खुश होती होंगी या आप तन्हाई में रोती होंगी, कोई अगर ऐसी याद है तो हमारे सुनने वालों को बताइए।
हमारा समाज ऐसा है, यहाँ जब मैं छोटी थी तब ज़्यादा पढ़ी लिखी महिलाएँ भी नहीं होती थी, तो सहानुभूति के शब्दों में मुझसे कहती थी कि आप इतना कष्ट का जीवन जी रही हैं, इससे तो मर जाना अच्छा है। तो उस समय अपने को देखकर नहीं, समाज की सोच को देखकर मुझे रोना आता था। अब उस समय उतना मैं नहीं समझती थी जितना आज समझ रही हूँ कि वो लोग ऐसा कहते थे, ऐसा हमने कभी किसी से नहीं कहना चाहिए। वो यादें मुझे आज भी कुरेदती हैं। और बचपन की एक याद मुझे आती है, जब मैं कक्षा चार में पढ़ती थी, पंद्रह अगस्त का दिन था, प्रभात फेरी के लिए सारे बच्चे जा रहे थे। मैं एक जगह खड़ी होकर के उनकी पंक्ति को जाते हुए देख रही थी। हमारे स्थानीय अध्यापक थे एक श्री जगत सिंह जी, आज वो स्वर्गवासी हो गए हैं।
उन्होंने मुझे गोद में उठाया और यहाँ से करीब तीन चार किलोमीटर दूर जितने ग्रामों का भ्रमण किया, मुझे ले गए। आज मुझे बार बार उनकी याद आती है कि उन्होंने मुझे वो स्थान दिखाया। भैया, मैं आज दिल्ली, लखनऊ, आगरा सब जगह जाती हूँ, लेकिन वो जिस गाँव में हम उस दिन गए, पैदल यात्रा की, वहाँ मैं आज भी नहीं जा सकती हूँ। वो स्मरण मुझे बार बार मेरे हृदय में खुशी पैदा करता है और मैं अपने उन अध्यापक जी के प्रति सम्मान से आज भी मेरा सर झुक जाता है।
दीदी, निश्चित रूप से जो भी लोग आपको सुन रहे हैं, वो भी नतमस्तक हैं आपके सामने, आपके क्रिएशन के सामने, आपके डिवोशन के सामने, आपकी सोच के सामने। कोई संदेश हमारे उन सुनने वालों को जो इस समय आपको सुन भी रहे हैं, जो आपको देखना चाहते हैं लेकिन उनके वो तो दर्शन नहीं कर सकते यहाँ इस क्षेत्र में आकर के, लेकिन आपकी आवाज़ सुन करके उन आदर्शों पर वो भी चलेंगे और समाज से जिस ढंग से आपने लड़ाई लड़ी है वो भी लड़ाई लड़ें। दुर्भाग्य से कोई आपकी ही तरह अक्षम है, अगर वो सोच रहा है कि मैं क्या करूँ, उसके लिए क्या कहना चाहेंगे?
समाज में जो लोग अक्षम हैं उनसे मैं कहना चाहती हूँ कि कोई भी कमी, कोई रुकावट हमारा रास्ता नहीं रोक सकती है। हमारे हौसले बुलंद होने चाहिए, हमें कार्य करने की इच्छा शक्ति होनी चाहिए। कमियाँ क्या हैं जो हमको रोक सकें? हम खुद आगे बढ़ने वाले हैं, हमें इच्छाओं के पंख दिए हैं भगवान ने, हमने उन्हें लेकर उड़ना है। इसलिए हर कोई बच्चा, हर कोई अक्षम व्यक्ति अपना मार्ग खुद बना सकता है। हर आदमी अपने बलबूते पर आगे बढ़े, यही मेरा संदेश सबके लिए है।
दीदी, ईश्वर करे आप जिस खानदान से ताल्लुक़ रखती हैं वो ख़ानदान हमेशा ज़िंदा रहे, उनकी परंपराएँ ज़िंदा रहें और उनकी सभ्यता ज़िंदा रहे और उनके संस्कार ज़िंदा रहें। जिस ढंग से उस परंपरा का निर्वहन आप कर रही हैं, ईश्वर आपको लंबी उम्र दे। आकाशवाणी रामपुर के इस एपिसोड में आकर के, इस धारावाहिक में आपने अपनी बात रखी, अपने विचार रखे और हम सबको मार्गदर्शन किया। आपके बताए हुए आदर्शों पर हम चलने की कोशिश करेंगे और आप ही की तरह एक नई सोच। जब संघर्षों के कटु अनुभव तेरी अनुभूति सजल कर दें, जब पथ में बिखरे शूल तुम्हारे पांवों को घायल कर दें, मेरी करुणा आंचल बनकर तेरी पीर मिटा देगी, मेरी करुणा आंचल बनकर तेरी पीर मिटा देगी। यही आशा और यही विश्वास के साथ सुंदर समाज और राष्ट्र निर्माण में अपना अमूल्य योगदान दे रही हैं देवभूमि की देवी आदरणीय हंसा बिष्ट। आज यही विराम लेते हैं। अगले सप्ताह इसी दिन इसी वक्त किसी और व्यक्तित्व के साथ जिंदगी के नए रंग से रूबरू होंगे। तब तक धारावाहिक जीवन को मुस्कान बना की पूरी टीम को विदा दें। प्रणाम।